खूब सारे कैल्शियम, विटामिन, प्रोटीन, एंटीऑक्सीडेंट और फाइबर से भरपूर गर्मियों का ठंडा ठंडा और सेहत व स्वाद से भरपूर सुबह सुबह का नाश्ता। हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गर्मियों का सबसे सेहतमंद और सबसे टेस्टी, हल्का फुल्का, ताकत और तंदुरुस्ती से भरा ऐसा नाश्ता। अगर आप एक कटोरी रोज़ खा ले तो ताकत, एनर्जी और सेहत मिलेगी आपको भरपूर और बीमारियों से रहेंगे आप कोसों दूर। घर के बच्चे, बड़े सभी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद और झट से बनने वाला ऐसा सुपर फूड जो आपको गर्मियों में होने वाले सर दर्द, थकान जो आजकल आमतौर पर चल रही है, क्योंकि इस अब की बार जो गर्मी है इसमें बहुत ज़्यादा गर्मी है। गर्मी नहीं कह सकते, गर्मी तो फिर भी बर्दाश्त हो जाती है, ये बहुत ही तपस भरी यानी लू चलने चल रहा है, तो बहुत ज़्यादा हमें सर दर्द और थकान हो रही है, लू लपेट, इन सबसे ये जो नाश्ता है ये हमें बचाएगा और पूरे दिन के लिए हमारा पेट भी भरेगा, आपका पेट भी भरेगा और आपको तरोताज़ा भी रखेगा। यानी जो बनाकर इसे खाएंगे वो तरोताज़ा रहेंगे। इस साल भाई बहुत ज़्यादा गर्मी है, गर्मी नहीं कह सकते, ये तो लू चल रही है शुरू से ही। इस बार मई के महीने में इतनी ज़्यादा लू है कि हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जून जुलाई में क्या हाल होगा हमारा। तो ऐसे मौसम के लिए मैं आपके लिए फुल्ली टेस्टी और सेहत से भरपूर नाश्ता सुपर फूड लेके आई हूँ और आप इसे ज़रूर try. Hello friends, welcome Indu vlog channel. तो गाइस, सुपर स्पेशल और समर स्पेशल सुपर फूड बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे सेहत और तंदुरुस्ती से भरी कुछ चीज़ें। यहाँ पर मैंने लिए है कुछ बादाम, जिन्हें मैंने पानी में भिगोकर रात को ही रख दिए थे। कम से कम बादाम को तीन से चार घंटे तक भिगोना है, जिससे बादाम की तासीर ठंडी हो जाती है। बादाम हमारी याददाश्त को तेज़ करता है और शरीर को ताकत देते हैं, ये हम सभी को पता है, इसलिए हमें बादाम लेने हैं। साथ ही नेक्स्ट जो चीज़ ले रही हूँ वो है खसखस। एक बड़ा चम्मच खसखस मैंने लिया और जिन्हें हम इंग्लिश में पॉपी सीड्स भी बोलते हैं। खसखस शरीर के दर्द में और माइग्रेन के दर्द में बहुत आराम देती है और गर्मियों में इस तरह भिगोकर जब खसखस का हम यूज करते हैं तो बहुत ठंडक प्रदान करती है खसखस हमें भिगोने से। खसखस में भरपूर मात्रा में प्रोटीन, ऊर्जा, कार्बोहाइड्रेट, आयरन, कैल्शियम, ओमेगा सिक्स और three fatty acid, fibre, vitamin B, thiamine, manganese भी मिलता है। खसखस में बहुत ज़्यादा फ़ायदा है, इसे इग्नोर मत करना। कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि छोटे छोटे मोतियों जैसे दाने दिखने वाली ये पोपी सीड्स यानी खसखस हमारी सेहत का खजाना है। अब हम जो नेक्स्ट चीज़ ले रहे हैं वो मैंने ली है मखाने। मखानों को हम फॉक्स नट बोलते हैं और ये हमारे घरों में अक्सर पाए जाते हैं क्योंकि मखाने बच्चे और बड़ों सभी को पसंद है। मखानों में ढेर सारा कैल्शियम होता है, हमारी हड्डियों को मजबूत करता है, स्किन, हेयर्स, हार्ट इन सब के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। गर्मियों में होने वाले डायरिया वगैरह में ये बहुत ही फ़ायदे करते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत फ़ायदा करता है और साथ ही साथ ये हाई एंटीऑक्सीडेंट होता है। तो मखाने भी हमें ज़रूर लेना चाहिए। अब हम जो नेक्स्ट चीज़ ले रहे हैं वो है गोंद कतीरा, जो कि अक्सर गर्मियों में हम शिकंजी वगैरह में भी लेते हैं और ये बहुत ठंडा होता है हमारी सेहत के लिए। जिन लोगों को गर्मी बहुत ज़्यादा लगती हो या वैसे भी हम नॉर्मल भी इसे गोंद कतीरे को और ले सकते हैं, तो ये ज़्यादातर शिकंजी में ही लें या फिर वैसे भी इसको हम दूध वगैरह में डालकर भी ले सकते हैं। तो गोंद कतीरा बहुत ही ज़्यादा ठंडक देता है हमें गर्मियों में। और इसका कोई अपना ना तो टेस्ट होता है और ना कलर होता है, ये बिल्कुल सफ़ेद कलर का और एकदम ऐसे होता है सॉफ्ट सॉफ्ट। और जब भीगने के बाद ये दो तीन घंटे में अच्छे से फूल जाता है तो ऐसे लगता है जैसे कोई घिसी हुई बर्फ़ हो। और ये बहुत ही ज़्यादा हमारी सेहत के लिए गुणकारी है। तो हम कह सकते हैं कि गोंद कतीरे है, ये सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसमें calcium, magnesium, folic acid, protein ये सब इसमें भरपूर मात्रा में पाया जाता है। गर्मियों में ये लू से हमें बचाता है, सनलाइट से यानी कि सूरज की किरणों से हमें बचाता है, शरीर को गर्मी भी कम लगने देता है। इसमें बहुत ही ज़्यादा तो गोंद कतीरा खाने से हमारी जो डाइजेशन बहुत अच्छा रहता है, जोड़ों के दर्द नहीं होता। अक्सर जोड़ों के दर्द जो काफ़ी ज़्यादातर महिलाओं में होता है उनको भी राहत मिलती है इससे। और चेहरे के लिए फ़ायदेमंद है, स्किन इससे हमारी अच्छी ग्लो रहती है। तो गोंद कतीरा हमें ज़रूर लेना चाहिए। तो अब हम गोंद और मखाने को अलग रख देते हैं और अब हम देखते हैं कि इसे खाना कैसे है। तो इसके लिए हम सबसे पहले लेंगे एक ग्राइंडर। ग्राइंडर में डाल लेंगे भीगे हुए बादाम, छिलके समेत, छिलके नहीं उतारने। साथ ही हम लेंगे पॉपी सीड्स यानी कि खसखस, और इसमें लेंगे साथ ही चार छिलके समेत इलायची, और इसे थोड़ा सा पानी डालकर ग्राइंड करेंगे और एक फ़ाइन पेस्ट तैयार करेंगे। तो लीजिए अब हमारा फ़ाइन पेस्ट तैयार हो गया है। इस तरह से इस पेस्ट को हम लगभग पाँच दिन के लिए स्टोर भी कर सकते हैं तो हम इसे दूध में डाल के भी पी सकते हैं या फिर अपनी जो हम रेसिपी बना रहे हैं उसमें हम काम लेंगे। अब हम गैस पर चढ़ाएँगे एक कढ़ाई या पैन, उसमें डालेंगे एक चम्मच देसी घी और घी मेल्ट होते ही सबसे पहले हम यहाँ भूनेंगे मखाने जो हमने लिए थे। तो इसे हम मीडियम लो फ्लेम पर घी गर्म होते ही डालेंगे और इसे हल्का हल्का मखानों को हमें क्रंची करना है। जो हम नाश्ता बनाने वाले हैं उसका हम जो एक बाइट ले तो खाते ही मज़ा आ जाए कि मखाने के क्रंच का पता चल जाए। तो इस तरह से लगातार चलाते हुए बस सिर्फ और सिर्फ दो मिनट में हमारे मखाने हैं जो क्रंची से क्रिस्पी से भून जाएँगे। और अब हम इसे दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब हम लेते हैं इसी कढ़ाई में एक चम्मच छोटी देसी घी, बस ज़रा सा ही डालना है और घी के गर्म होते ही हम नेक्स्ट जो चीज़ लेने वाले हैं वो है जो हमारा पेट भरेगी बच्चों को,
जो हमें टेस्टी भी लगेगी और बच्चों को बहुत पसंद आएगी, वो है दलिया, यानी कि ब्रोकन वीट। बहुत ही फ़ायदा करता है। इस तरह से ये पीसीज में होता है और ये बहुत ही जल्दी पक जाता है। तो यहाँ गर्म घी में लगभग तीन चार चम्मच दलिया डालेंगे और लगातार चलाते हुए इसे हल्का गोल्डन होने तक भूनेंगे। जब हम गर्म घी में दलिया डालते हैं तो वो तुरंत से फूल जाता है, जैसा कि आप देख रहे हैं। बहुत ईजिली मिल जाता है हर किराना की दुकान पर और कहीं भी मार्केट में मिल सकता है। ये दो तरह का होता है, मोटा और बारीक दलिया। तो आप फाइन दलिया लीजिए जो जल्दी बन जाएगा। तो जब हम दलिया बनाना हो तो इसे भूनने से पहले इसे प्लेट में डालकर और साफ़ कर लेना चाहिए, तो ये बहुत ही जल्दी बन जाता है। तो लीजिए, बहुत ही बढ़िया दलिया भुन गया है। तो इसी स्टेज पर मैं डाल रही हूँ इसमें लगभग 700-800 ग्राम के लगभग दूध। पहले से उबला हो या फिर कच्चा हो, कोई भी हो, हम दूध इसमें मीडियम लो फ्लेम पर हम इसे पकाएंगे। तो दलिया बहुत ही जल्दी पक जाता है और बहुत फूलने में इसे ज़्यादा टाइम नहीं लगता। और लगातार चलाएंगे तो आप देख रहे हैं दलिया बहुत ही जल्दी हमारा फूलने लगे हैं। बस एक दो मिनट के बाद हम इसमें डालेंगे जो हमने पेस्ट तैयार किया था बादाम और खसखस का, वो इसमें मिक्स करेंगे और अच्छे से इसमें दो तीन मिनट के लिए बॉईल करेंगे तो ये दूध में अच्छे से घुल जाएगा। तो इस तरह से हमारे इसी स्टेज पर हम डालेंगे नेक्स्ट एक और हेल्दी चीज़, वो है मिश्री। मिश्री जो धागे वाली मार्केट में मिलती है, इसे रॉक शुगर भी बोलते हैं। तो ये मार्केट में इजीली मिल जाती है या आप ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। और ये इसे हम परचेज कर सकते हैं। लगभग तीन चार चम्मच हम, बाकी तो हम मीठा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना है। और इसमें डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करते जाएँगे और थोड़ा और पकाते जाएँगे तो दलिया बहुत ही सॉफ्ट और अच्छे से घुल कर तैयार हो जाएगा। तो जैसे हमने यहाँ मिश्री ली है तो इसकी जगह हम चीनी भी ले सकते हैं। और अगर कोई डायबिटीज़ के है तो वो स्किप भी कर सकते हैं। अब ये सब मिश्री घुलने के बाद अब हम डालेंगे इसमें मखाने। ये हम सबसे लास्ट स्टेज में डालेंगे क्योंकि जब मखानों का टेस्ट है वो क्रंची रहना चाहिए। तो ये भुने हुए मखाने हम इसमें डाल देते हैं और इनका क्रंच बना रहे। हाई फ्लेम पर एक दो उबाल देंगे मखाने डालने के बाद और देखते हैं कि हमारी मखाने दलिए की खीर दलिया रेडी हो गया है नाश्ते के लिए। जैसा कि आप देख रहे हैं इसका परफेक्ट टेक्सचर बहुत अच्छे से फूल गया दलिया, मखानों ने भी दूध अच्छे से ऑब्जर्व कर लिया है और ये ज़रूर बनाने वाली रेसिपी है। ऊपर से गार्निश करने के लिए इसमें मैं डाल रही हूँ किशमिश और कटे हुए बादाम। और अब नंबर आता है गूंद कतीरे का। तो अब हम गैस को एकदम से बंद कर देते हैं और इसमें दो तीन चम्मच गूंद कतीरा ऐड करते हैं। इसका कोई टेस्ट नहीं होता, इसलिए कोई बच्चों को भी खाने में दिक्कत नहीं होती। वैसे ये हेल्दी है तो ये डालना चाहिए और थोड़ा सा मैं बचा लेती हूँ इसमें इसको डेकोरेट करने के लिए। तो अब गैस हमारी बंद है और हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये देखिए परफेक्ट हमारी मखाने वाला दलिया तैयार हो गया है, ज़बरदस्त टेस्ट है। तो अब हम इसे फटाफट दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो बर-, बर्तन दूसरे में ट्रांसफ़र करने के बाद इसको थोड़ा सा ठंडा करेंगे और इसके बाद हम इसे फ्रिज में रखेंगे क्योंकि गर्मियों का सीज़न चल रहा है तो ठंडा ही अच्छा लगता है। जब ये नॉर्मल ठंडा हो गया तो इसे रख देते हैं फ्रिज में और एक घंटे के बाद ये अच्छा सा ठंडा हो गया है। तो इस ठंडा ठंडा गूंद कतीरा मखाना दलिया हमारा तैयार है और इसकी कंसिस्टेंसी देखिए। और अब हम इसे टेस्ट करके देखते हैं। अभी इसको देखने से लग अब तो फटाफट हम इसे खाते हैं और इसको हम डेकोरेट करके करने के लिए इसमें डालते हैं भीगा हुआ गूंद कतीरा। लग रहा है ना जैसे घिसी हुई बर्फ़ हो। तो अब जो इसे एक बाइट खाएगा वो पूरी कटोरी चट कर जाएँगे। तो भाई मैं तो खुद खाने के लिए अभी तैयार हूँ, भूख लग गई है देख के। तो आप भी देखिए गाइज, आपको देखने में कैसा लग रहा है मेरा मखाने वाला दलिया। अगर अच्छा लगे तो आप भी मेरी रेसिपी के अकॉर्डिंग ज़रूर बनाकर ट्राई करना और मेरे को कमेंट करके बताना कि आपको कैसा लगा। अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।